इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि टू मंथ में आपको कौन से स्टडीज वाइज अपने चीजों को कवर करना है, आपको कितना कितना सिलेबस कब कब कवर कर लेना चाहिए। और साथ में दोस्तों प्लीज नीचे कमेंट करके ये बताओ कि आपने अपना कितना परसेंट प्रिपरेशन कवर कर दिया है। सर मैंने अपना 20 परसेंट स्टडी कंप्लीट कर दिया, सर मैंने 40 परसेंट कंप्लीट कर दिया, सर मैंने 30 परसेंट। और दोस्तों मेरा स्टडी कंप्लीट करने से मतलब ये है कि आपको वो आता भी है। जैसे कि मैं अगर समझो आपने कुछ पार्ट पढ़ा है और उससे रिलेटेड मैं कोई भी सम आपको दूं, आपको सॉल्व करने आ रहा होगा, तो उसको हम बोल सकते हैं कि आपकी स्टडी क्या है दोस्तों, कंप्लीट है। तो प्लीज चलते हैं वन बाय वन चीजों को स्टार्ट करते हैं। प्लीज आप सभी लोग नीचे कमेंट करना और साथ में एक और कमेंट करना कि आपका यूनिट टेस्ट कितने तारीख को है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूं अक्टूबर मंथ, तो अक्टूबर मंथ में आपको दोस्तों 15 तक, 15 अक्टूबर तक आपको अपना दोस्तों कम से कम, कम से कम दोस्तों दो यूनिट तो किसी भी हालत में खत्म कर देना चाहिए। अब दो यूनिट आपका ना बहुत बड़ा है दोस्तों, स्टार्टिंग के दोनों यूनिट आपके बहुत बड़ा है। मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे हो कि सर मैंने खत्म कर लिया दो यूनिट में। मैं कौन से दो यूनिट का रख रहा हूँ दोस्तों, unit number one algebra and unit number two दोस्तों मैं यहाँ पे कौन सा ले रहा हूँ, ट्रिग्नोमेट्री। तो ये दोनों यूनिट, इसके अंदर टोटल चार बोला जाए तो चार लेसन है, इसके अंदर टोटल तीन लेसन है, तो टोटल आपका सेवन लेसन तो कवर होना ही चाहिए। और अगर आप, अगर दोस्तों आप 21 तक, 21 अक्टूबर तक दोस्तों आपको यूनिट नंबर थ्री तक अच्छे से कवर कर देना है। और एप्लीकेशन पे अगर आप देखोगे, अगर आप बहुत अच्छे से चीजों को कवर करना चाहते हो तो एप्लीकेशन में मेरा यूनिट नंबर थ्री भी स्टार्ट हो गया है और यूनिट नंबर थ्री दोस्तों अराउंड चार से पांच दिन में खत्म हो जाएगा। तो मतलब तीनों यूनिट के नए लेक्चर्स मैंने अपलोड कर दिए हैं, फिर मैं डायरेक्ट यूनिट नंबर फोर पे आऊंगा। तो दोस्तों अक्टूबर मंथ में बेसिक मैथमेटिक्स में इतनी चीजें कवर करनी चाहिए। साथ में दोस्तों मैंने हमेशा बोला कि बेसिक मैथमेटिक्स पे सबसे ज्यादा फोकस होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसा पेपर है जिसके अंदर बहुत लोग फेल होते हैं अगर ध्यान नहीं देंगे तो। साथ में दोस्तों अगर हाँ, और अगर पढ़ेंगे तो टॉप भी करते हैं, ऐसा पेपर है। क्योंकि ये देखो ट्रिगो पे आप फोकस नहीं करोगे ना, नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन स्टार्टिंग के तीन यूनिट पूरा का पूरा इंटीग्रेशन है, फिर नेक्स्ट सेमेस्टर भी आपका निकलना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ट्रिगो को कोई स्किप नहीं करेगा, बहुत अच्छे से पढ़ेगा दोस्तों। अब साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि ठीक है ये आपने कवर कर लिया, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगा मुझे। साथ में दोस्तों कम्युनिकेशन स्किल एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको बहुत सारे लोग बहुत लाइटली लेते हैं, बोलते हैं कि यार आ, मैं मैं तो इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हूँ, मेरे को तो आता है। बट मैं आपको बोलता हूँ कि अगर आपने पूरी चीज़ों को कंप्लीट किया है, जैसे कि अब स्टार्टिंग का पार्ट आपको बहुत ईजी लगेगा, बट आगे का जो कम्युनिकेशन स्किल का पार्ट है दोस्तों वो आपको प्रॉपर आपके बोर्ड के अकॉर्डिंग आपको रूल्स पता होने चाहिए कि किसके लिए क्या फोकस करना चाहिए।
तो इसलिए अगर कम्युनिकेशन की स्टडी आपने नहीं स्टार्ट की तो भाई स्टार्ट कर दो। प्लीज़ नीचे कमेंट करो कि आप में से कितने लोगों ने स्टार्ट कर दिया है। और अगर इससे रिलेटेड भी अगर कोर्स चाहिए तो इससे रिलेटेड भी हमारे कोर्स अवेलेबल है। बहुत अच्छा कोर्स है। और दोस्तों दोनों कोर्स की एक खूबसूरती है कि दोनों कोर्स में हमने क्रैश कोर्स का ऑप्शन दिया है। अगर कोई स्टूडेंट क्रैश कोर्स वाले कोर्स से जुड़ता है ना तो लास्ट में जैसे अभी समझो मैंने ट्रीगो पढ़ाने में कम से कम कुछ नहीं तो दोस्तों मेरा सात से आठ घंटा गया है। अब वहां पे मैं लास्ट टाइम पे मैं लाइव आके आपको पढ़ाऊंगा और दो घंटे में पूरा का पूरा ट्रीगो कंप्लीट कराऊंगा, जिससे आपका रिवीजन लास्ट टाइम पे बहुत ज्यादा जरूरी होता है। जैसे कल मेरा एग्जाम है, आज मेरे लिए सर कोई दो घंटे वाला वीडियो बता दो, और वो ऐसा वीडियो बताओ कि सर जिसमें जो एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं वैसे क्वेश्चंस बताओ सर। तो वैसे जो चीजें रहती है दोस्तों, आपका दिसंबर मंथ में एग्जाम है, दिसंबर मंथ में अराउंड आप पिछले बार कुछ थर्टीन फोर्टीन को था, तो हमारा क्रैश कोर्स एक दिसंबर से स्टार्ट हो जाता है, तो उनके लिए क्रैश कोर्स पूरी तरह से फ्री रहता है। तो इसके लिए भी क्रैश कोर्स अवेलेबल है, इसके लिए भी। साथ में दोस्तों हमने बेसिक साइंस का भी हमने पार्ट स्टार्ट किया है। बेसिक साइंस का जो एग्जाम है दोस्तों एमसीक्यू बेस होता है, तो इसलिए ज़्यादा उसका टेंशन नहीं रहता, पर हमने उसका भी यूट्यूब पे कंटेंट अपलोड किया, आप वहां से भी पढ़ सकते हो। केमिस्ट्री का पार्ट भी आप थोड़ा सा और रिस्पॉन्स दिखाओ तो जल्दी ही आएगा, पर मैंने देखा कि प्रदीप सर ने लगातार मेहनत किया, बीमार होने के बाद भी आपको वीडियो दिया, बट कुछ स्टूडेंट ने थोड़ा बहुत एफर्ट्स कम दिखाया, फिर अब सर को ऐसा लगा कि शायद इसकी जरूरत नहीं है। अगर आपको जरूरत है तो नीचे कमेंट करो, तो वो पार्ट आगे का आना स्टार्ट हो जाएगा। तो अक्टूबर मंथ में कम से कम इतना स्टडी होना चाहिए। अब नेक्स्ट बारी है नवंबर मंथ में। नवंबर मंथ में दोस्तों फिफ्टीन नवंबर तक आपका सब कुछ पढ़ के हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर हो जाना चाहिए। ये चीज ध्यान रखना, हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर हो जाना चाहिए। और अराउंड टेन नवंबर तक हमारा पूरा का पूरा एप्लीकेशन पे नए वीडियोस आके सिलेबस भी खत्म हो जाएगा। टेन नवंबर बोल रहा हूँ, थर्टी अक्टूबर तक ही हो जाएगा। तो ये ये यहाँ पे कि आपको कम से कम हंड्रेड परसेंट सिलेबस फिफ्टीन नवंबर तक कवर कर देना है कि पंद्रह दिन फिर बस रिवीजन करना है। और एक तारीख से दोस्तों वन दिसंबर से हमारे क्रैश कोर्स स्टार्ट हो जाएंगे, जब जैसे ही आपका बोर्ड का टाइम टेबल आ जाएगा। और अराउंड फोर्टीन को आपका पेपर है, मतलब ज्यादा से ज्यादा आपके पास छह से सात वीक बचे हैं दोस्तों। प्लीज पढ़ना चालू कर दो और सम सॉल्व करना स्टार्ट कर दो, और ऐसे सम सॉल्व करो जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। पता चला आप कुछ भी सॉल्व कर रहे हो, कुछ भी पढ़ रहे हो, तो फिर बाद में बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो दोस्तों ये है सेम कम्युनिकेशन में भी यही चीज आप फॉलो करो। तो यहाँ पे मतलब अराउंड नवंबर मंथ में, जैसे ही आप अक्टूबर में देखो, अक्टूबर में आपको मैं प्लानिंग दे रहा हूँ कि फिफ्टीन तक, ट्वेंटी वन तक आपने तीन यूनिट कवर किया, फिर ट्वेंटी वन से लेके अक्टूबर मंथ के लास्ट तक आप एक यूनिट और कवर करो। और दोस्तों इसके बाद नवंबर मंथ में उस यूनिट का जो भी पार्ट, क्योंकि फिर से आपका फोर्थ यूनिट बड़ा है, उसमें दो तीन लेसन है, फिर उसका दो लेसन आप नवंबर मंथ में कवर करो। और लास्ट के पांच दिन में, मतलब दस तारीख से लेके पंद्रह तारीख के बीच में स्टैटिस्टिक्स कवर करो। स्टैटिस्टिक्स एक ही पार्ट है, बट बहुत ही ज्यादा उसका वेटेज है, तो उसे भी हमें अच्छे से कवर करना है। तो इस तरह से मैंने ओवरऑल सब प्लानिंग दे दिया। कम्युनिकेशन स्किल में भी इस तरह से आपका पूरा का पूरा प्लानिंग होना चाहिए। बेसिक साइंस में मेरा सजेशन है कि अगर आप बस वीडियोस को देख लोगे और फिर उससे रिलेटेड हम एम ये सब चैनल पे अगर आप बोलो तो उससे रिलेटेड हम लेकर आए। हमारा इंस्टाग्राम आप फॉलो करके रख लो Pradeep Giri Academy का, जहाँ पे हम एमसीक्यूज अपलोड करेंगे। तो इससे कैसे होगा कि आपका बहुत अच्छा ओवरऑल प्रैक्टिस हो जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जो हमारे कोर्सेज से जुड़ना चाहता है Pradeep Giri Academy application में diploma सेक्शन में चले जाओ, फर्स्ट सेमेस्टर में चले जाओ, वहां पे आपको कोर्सेज दिखाई देंगे और आप कोर्सेज से जुड़ सकते हो। जय हिंद दोस्तों।